पर 8 पर है गौर्मेंट म्यूजियम एंड आर्ट गैलरी जो की चंडिगर के सेक्टर 10 में स्थित है और यह है मूजियम एंड आर्ट गैलरी टूरिस्ट के बीच में बहुत ही ज्यादा फेमस हैं यहाँ पर गंधारा के पत्रों की मूर्तियां, पाशान काल के पत्रों की मूर्तियां और शिल्क पृतिया देखी जा सकती हैं यहाँ पर एक रेफ्रेंस पुस्तकाले भी हैं जिसमें पाशान काल से जुड़ी हुई 6000 पुस्तके देखी जा सकती हैं नमबर साथ पर है जाकिर हुसेन रोज गार्डन जो की 1967 में बना था और ये अपनी तरह का पूरे एशिय माहदिव में सबसे बड़ा गार्डन माना जाता है तकरीबन 17 एकड में फैला हुआ ये गार्डन 17,000 अलग अलग पेर पोध्यों से घीरा हुआ है इसमें 16 सोतर है के गुलाब देखने को मिलते हैं जो की इस गार्डन की सबसे बड़ी विशेशता है इसमें हर साल एक रोज फैस्टिवल लगता है जहां पर इन गुलाबों की वेराइटी दिखाई जाती है नमबर 6 पर है चटबिड़ जू ये शानदार जंगा चंडीगड से 17 किलोमीटर दूर चंडीगड पटियाला रोड पर स्थित है तकरीबन 202 एकड में फैले हुए इस जियोलोजिकल पार को पूरे उतर भारत में सबसे बड़ा जियोलोजिकल पार के रूप में जाना जाता है प्राकरतिक जंगल के इस माहोल में स्थित इस जू में स्तनपाई, पक्षी, स्रिस रूप की 90 तरह की परजातिया पाई जाती है लेकिन यहां का सबसे मुख्य आकर्शन यहां पर मोजूद रोयल बैंगोल टाइगर है नमबर फाइव है ली कार्बोजियर सेंटर यह एक हैरिटेज बिल्डिंग है, ली कार्बोजियर एक फ्रेंच आर्किटेक्ट थे जिन्होंने यहां इस ओफिस में बैट कर पूरे चंडिगड का मास्टर प्लान बनाया था और उनसे जुड़ी हुई समृतियां यहां पर रखी गई है, यह चंडिगड के सेक्टर 19 में स्थित है नमबर चार पर है पिंजोर गार्डन जो की चंडिगड से लगबग 22 किलोमेटर दूर चंडिगड काल का हाईवे पर स्थित है इस खुबसूरत गार्डन का निर्मान सतरविष्टाबदी में पटियाला के राजवंश के राजा यादविंदर सिंग जी ने करवाया था इसलिए यह जंगह यादविंदर गार्डन के नाम से भी जानी जाती है लेकिन पिंजोर में स्थित होने के कारण यह जंगह पिंजोर गार्डन के नाम से जानी जाती है नमबर तीन पर है चंडिगड का एलांटे मोल यह चंडिगड में सबसे बड़ा और पूरे भारत में सबसे बड़े मोल में से जाना जाता है ये शानदार शौपिंग मोल 20 एकड के शेतरफल में फैला हुआ है जो चंडिगड आने वाले टूरिस्टों के लिए सबसे बड़ा शौपिंग के इंदर है नमबर दो पर है सुखना लेक चंडिगड में शिवालिक प्रवस्षिंखला में स्थित बहुत ही खूबसूरत मानव निर्मित छील है जो की तीन किलोमेटर के दायरे में फैली हुई है यहाँ पर एशियन रोइंग कोंपिटिशन का आयोजन किया जाता था साथ ही साथ यहाँ अन्य वाटर स्पोर्ट को भी खेला जा सकता है यहाँ पर शांत और खुशनुमा माहुल के चलते परियाटक यहाँ पिकनिक के लिए बोटिंग के लिए और मेडिटेशन के लिए आते हैं नमबर वन पर है रोव गार्डन चंडिगड की यह शांदार जंगा सुखना जील और कैपिटल कॉम्पलेक्स के बीच में स्थित है 40 साल पहले नेकचंजी दुआरा डिजाइन किये गए इस गार्डन में कचरे के धेर से कई शांदार कलाकरतियां बनाई गई हैं यहां वाटरफॉल, पूल और घुमावदा रास्ते सहीत 14 लुभावने चेमबर बनाई गई हैं जो इनसान की कलपना शक्ति को दर्शाता हैं तकरीबन 40 एकड में फैला हुआ ये खुबसूरत गार्डन सुबह 9 बजे खुलता है और शाम को 6 बजे बंध होता है तो यहां पर जूले लगाए गए हैं और पीछे सीटिंग एरिया बैठने के लिए दिया गया हैं अगर जो लोग चंडिगर आना चाहते हैं I hope उनको इस वीडियो से काफी easy रहेगा और ये tourist place है जो आप यहां पर चंडिगर आने के बाद गूम सकते हैं I hope आपने वीडियो को enjoy किया होगा अगर जरा सा भी enjoy किया हो तो please like, share and subscribe जरूर करें उसके बाद आता है एक bell icon उसको ज से पहले मिल जाएगी thanks for watching me and my channel bye bye